Good morning all of you. कक्षा सातवीं, विषय हिंदी, पाठ चौथा, देहांत और शहर। देखो बच्चों, पिछले भाग में हमने देहांत और शहर के बारे में, देहांत ने शहर को पत्र लिखा है, उस पत्र को हमने देखा है और देहांत ने अपनी दुख भरी कहानी शहर को सुनाई है। तो देखो शहर क्या बोलता है। प्रिय मित्र देहांत, नमस्कार। आज स्वतंत्रता दिवस है, इस उपलक्ष्य में हार्दिक बधाई। पत्र मिला, तुम्हारी प्रगति के बारे में जानकर खुशी हुई। मित्र, परिवर्तन सृष्टि का नियम है। परिवर्तन मतलब बदलाव। भला तुम भला तुम्हारी स्थिति क्यों न बदली, धीरे धीरे और भी विकास होगा। धीरे धीरे मना, धीरे धीरे सब कुछ होए। माली सींचे सौ घोड़ा, ऋतु आए फल होए। मतलब ये जो है वो धीरे धीरे होगा, सब कुछ अच्छा होगा और उसका फल भी अच्छा मिलेगा। माना कि कुछ परेशानियां हैं, वहाँ के परिवार तेजी से मेरे यहाँ आ रहे हैं, परंतु यहाँ आकर भी सब कहाँ सुखी है। चिराग तले अंधेरा। मतलब यहाँ आकर भी कोई सुखी नहीं है, खुश नहीं है, उनको भी बहुत सारी परेशानियाँ है। जिन बस्तियों में, जिन हालातों में वे रहते हैं, तुम सुनोगे तो और बेचैन और व्यथित हो जाओगे। मेरे यहाँ की दिन ब दिन बढ़ती भीड़ से मैं परेशान हो उठा हूँ। जिस चमक दमक की बात तुम कर रहे हो वह सबको कहाँ उपलब्ध है। तुम्हारे यहाँ से जो यहाँ आते हैं कई बार बाद में पछताते भी हैं। मैं चाहता हूँ कि तुम अपने लोगों को समय रहते अपना महत्व समझाओ। छोटा परिवार सुखी परिवार की बात अब उनकी समझ में आ जानी चाहिए। तुम उन्हें बुराइयों से दूर रखकर अपनी व्यावसायिक कौशल्यों, कंप्यूटर संबंधी जानकारी विकसित करने के लिए तरफ ध्यान दो। खेल तो ग्रामीण जीवन की आत्मा है। दौड़ना, तैरना, पेड़ों पर चढ़ना, उतरना तो वहाँ के बच्चों की रग रग में बसा है।
आज कितने विख्यात खिलाड़ी गाँव से ही आगे बढ़ रहे हैं। उनको प्रोत्साहित करना तुम्हारी नैतिक ज़िम्मेदारी है। खेल संबंधी मार्गदर्शन देकर हमारा देश अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रगति कर रहा है। अपने गाँव को एक परिवार समझकर उसे विकसित करने का प्रयत्न करना होगा। तुम्हारी और मेरी समस्या का मूल कारण दिनों दिन बढ़ती आबादी, अशिक्षा और गरीबी है। देखो बच्चों, हम कहते हैं कि हमारा गाँव छोटा है, हम अपने गाँव में खुश नहीं रह सकते, गाँव में कुछ भी नहीं है, लाइट नहीं, बिजली नहीं है और पानी की सुविधा नहीं है। तो क्या बच्चों, शहर में जाकर ये परेशानियाँ नहीं होती है क्या? ये परेशानियाँ शहर में भी होती है। तो ये शहर ही देहांत को समझा रहा है कि बहुत सारे बच्चों विख्यात मतलब बड़े बड़े बहुत प्रसिद्ध ऐसे भी लोग हैं तो कहाँ से आ रहे हैं? हमारे गाँव से ही जा रहे हैं। तो हम मतलब पढ़ाई करना या फिर उनके बारे में जानकारी, हमारे गाँव को एक अच्छा गाँव बनाना, ये हमारी ज़िम्मेदारी है। मेरे यहाँ लोग रोज़गार की तलाश में आना कम कर दे। तुम गाँव वालों को सहकारिता का महत्व समझाओ। सहकारिता पर आधारित छोटे छोटे व्यवसाय तुम अपने यहाँ शुरू करवाओ, ताकि कृषि आधारित अनेक लघु उद्योग, फलोद्योग, औषधीय वनस्पतियों की खेती, पशुपालन जैसे अनेक व्यवसाय शुरू किए जाए, जा सकते हैं। अरे देहांत भाई, कितने भाग्यशाली हो तुम। प्रदूषण मुक्त वातावरण है रहते हो। खुला खुला परिसर, न धुआँ न वाहनों की चिलपो, हरे भरे पेड़, ये सब चीज़ें तुम्हारे पास है। रात में तारों भरा आसमान तो सवेरे उगते सूरज के दर्शन कितनी सहजता सरलता से हो जाता है। हम तो इमारतों के जंगल में बदल गए हैं। खुला आसमान, बड़ा मैदान हमारे लिए कितने अनमोल एवं दुर्लभ हो गए हैं, ये तुम नहीं समझ सकते। तुम्हारे तहसील और क्षेत्र के लोगों को चाहिए कि वे अपने क्षेत्र का सर्वांगीण विकास करने के लिए अपने जनप्रतिनिधियों का सहयोग लें। तुम्हारे यहाँ जो बच्चे विद्यालय में पढ़ रहे हैं, यदि अभी से उन्हें सही दिशा, उचित मार्गदर्शन किया जाए तो भविष्य में वही हम सबकी व्यथा कम कर सकते हैं। वे ही हमारे आशा स्थान है। मुझे पूरा विश्वास है कि उन पर अवश्य ध्यान दिया जाएगा। देखो बच्चों, कितना अच्छा सा समझाया है शहर ने। मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि शहर में जाके ही सब कुछ हो सकता है। हम गाँव में रहकर भी बहुत सा, बहुत कुछ कर सकते हैं।
ये पाठ यहाँ पे पूरा हुआ। इसका स्वाध्याय अगले भाग में देखेंगे।